हेलो एवरीवन, हम क्या स्टडी कर रहे थे? The fundamental unit of life. इसमें हमने लास्ट लेक्चर्स में स्टडी किया है कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है उसके कौन-कौन से फंक्शंस होते हैं। हमने फर्स्ट स्टडी किया diffusion, second osmosis, third active transport, fourth endocytosis and fifth exocytosis. ठीक है, जब हमने सेल को स्टडी करना स्टार्ट किया था उस टाइम पे हमने कहा था कि कोई भी सेल होती है उसके तीन जो कंपोनेंट्स होते हैं वो मेजर होते हैं जिनको हम स्टडी करेंगे। तो पहला था प्लाज्मा मेम्ब्रेन और दूसरा था न्यूक्लियस और तीसरा साइटोप्लाज्म। हम किसको स्टडी कर चुके हैं? प्लाज्मा मेम्ब्रेन हम स्टडी कर चुके हैं। हमने कहा कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन सेल की आउटर कवरिंग होती है, लेकिन अगर आपको याद हो तो एनिमल सेल प्लांट सेल में हमने डिफरेंस पढ़ा था। क्या प्लांट सेल में भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन आउटर कवरिंग थी? नहीं, प्लांट सेल के अंदर जो सेल वॉल थी वो आउटर कवरिंग थी। तो आज हम स्टडी करेंगे सेल वॉल को। सेल वॉल क्या होती है, इसके क्या फंक्शंस होते हैं और किसकी बनी हुई होती है और किन किन ऑर्गेनिजम्स में, किन किन प्लांट वगैरह में प्रेजेंट होती है। ओके, तो याद हो कुछ ऐसे प्लांट की रेक्टेंगुलर शेप में स्ट्रक्चर बनाई थी। ठीक है, ये डबल मेम्ब्रेन बनाई थी। तो इस आउटर लेयर को क्या बोला था? सेल वॉल, और ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ठीक है, तो सेल वॉल है वो क्या होती है, जो प्लांट सेल्स होते हैं मोस्टली उनमें जो आउटर कवरिंग होती है उसको हम बोलते हैं सेल वॉल। सेल वॉल जो होती है, जैसे प्लाज्मा मेम्ब्रेन हमने क्या बात की, ऑस्मोसिस याद है? ऑस्मोसिस में जैसे कोई ये सेल थी, इसके अंदर जैसे ही पानी आना शुरू हो जाएगा पूरी स्वेलअप हो जाती है। स्वेलअप होने के बाद एक बार ऐसी कंडीशन आती है जैसे गुब्बारे में हवा भरते हैं ना, तो पूरा कम्प्लीटली स्वेलअप होने के बाद वो बर्स्ट होता है ना, फट जाता है। तो वैसे ये जो सेल है इसमें भी किसकी कंडीशन आती है, बर्स्टिंग की, फटने की कंडीशन आती है। एनिमल सेल होती है वो फट जाएगी इस कंडीशन में, लेकिन प्लांट सेल के साथ ऐसा कुछ नहीं होता, क्योंकि प्लांट सेल में बाहर जो आउटर कवरिंग होती है सेल वॉल, वो बहुत ज़्यादा टर्जिड होती है, इतनी फ्लेक्सिबल नहीं होती कि वो फट जाए किसी भी, जैसे मान लो उस वजह से वाटर अंदर आ गया तो उससे वो कभी भी बर्स्ट नहीं होती। टर्जिड होती है सेल वॉल, और क्या होती है सेल वॉल, नॉन लिविंग होती है। ठीक है, टर्जिड नॉन लिविंग। और जैसे हमने क्या कहा था कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो क्या होती है, सेलेक्टिवली परमिएबल होती है।
ठीक है, लेकिन जो सेल वॉल होती है वो सेलेक्टिवली परमिएबल नहीं होती, बल्कि फ्रीली परमिएबल होती है। ये किसी भी मैटर को अंदर आने दे सकती है, बाहर जाने दे सकती है। क्यों? क्योंकि सेलेक्ट करने के आग, के लिए तो आगे कौन बैठा है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन बैठी है, वो क्या काम करेगी? सेलेक्ट करने का ही काम करेगी। तो जो सेल वॉल है, इसका मेन फंक्शन क्या होता है? सेल को बर्स्टिंग से प्रोटेक्ट करती है। टर्जिड होती है, नॉन लिविंग होती है, फर्मी, फ्रीली परमिएबल होती है। प्लांट्स के अंदर जो सेल वॉल होती है वो बनी हुई होती है मेनली सेलुलोज की। ठीक है, फंजाई एक ऑर्गेनिज्म होता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, इसमें जो सेल वॉल होती है वो बनी हुई होती है काइटिन की। याद है बैक्टीरिया में भी हमने सेल वॉल की बात की थी। सबसे बाहर क्या था? बैक्टीरिया में सबसे बाहर था कैप्सूल, फिर कैप्सूल के बाद हमने एक डबल लेयर स्ट्रक्चर बनाई थी, वो क्या थी? सेल वॉल, और इसके अंदर थी प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ठीक है, ये किसमें बात की थी हमने? बैक्टीरिया में। कौन सी थी सेल वॉल? ये सेल वॉल थी। तो बैक्टीरिया की जो सेल वॉल होती है वो बनी होती है पेप्टिडोग्लाइकेन की। ठीक है, तो मेजोरिटी ये तीन आप याद रख लेना कि प्लांट्स के अंदर सेलुलोज की बनी हुई होती है सेल वॉल, फंजाई के अंदर काइटिन की बनी होती है, बैक्टीरिया के अंदर पेप्टिडोग्लाइकेन की बनी हुई होती है। अब है कि जो सेल वॉल है उस सेल वॉल के फंक्शंस क्या-क्या होते हैं, क्या फंक्शंस परफॉर्म करती है सेल वॉल। सबसे पहले क्या करती है जो सेल वॉल है वो सेल को टर्जिडिटी प्रोवाइड करती है। टर्जिडिटी का मतलब हमने अभी अभी देखा कि अगर मान लो इस सेल के अंदर बहुत ज़्यादा पानी आ जाता है इस सेल में और इस कंडीशन में आती है कि ये बर्स्ट हो, तो बर्स्ट नहीं होती। क्यों? क्योंकि जैसे ही ये अंदर जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन बाउंडेड जो सेल है ये जैसे ही स्वेल होगी तो ये क्या करेगी, सेल वॉल के ऊपर प्रेशर लगाती है। ठीक है, और सेल वॉल तो टर्जिड है, इतनी जल्दी ब्रेक थोड़ी होगी, तो क्या होगा, जो सेल वॉल है वो वापस में बैक फोर्स लगाती है। तो जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो सेल वॉल के ऊपर फोर्स लगाएगी, सेल वॉल वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर फोर्स लगाएगी। एक कुश्ती इमेजिन करो, ठीक है, कहीं कुश्ती हो रही है, दो बराबर के पहलवान खड़े हैं, इधर वाला जो पहलवान है, ठीक है, और इधर वाला जो पहलवान है, दोनों के दोनों बराबर कैपेसिटी लिए हुए हैं, इक्वल कैपेसिटी है फाइट करने की। जैसे ही ये फाइट करेंगे, अगर मान लो इक्वल फोर्स लगाते हैं दोनों के दोनों, तो ना ये पीछे खिसकेगा और ना ही ये पीछे खिसकेगा। अगर इसने ज़्यादा फोर्स लगा दिया तो ये पीछे की साइड खिसक जाएगा और ये ज़्यादा फोर्स लगाएगा तो ये वाला पीछे खिसक जाएगा। तो वैसे ही यहाँ पे होता है, दो पहलवान हैं, एक है सेल वॉल और एक है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। जितना force cell plasma membrane cell wall के ऊपर लगाती है, उतना ही बैक फोर्स जो सेल वॉल है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर लगाती है। तो जो सेल मेम्ब्रेन होती है वो मेंटेन रहती है, सेल की शेप मेंटेन रहती है, उसमें कोई चेंज नहीं होता। तो क्या होता है कि जो सेल वॉल है वो टर्जिडिटी प्रोवाइड करती है। सेकंड, ये क्या करती है, मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है कि जल्दी से कोई भी इस चीज़ इसको तोड़ नहीं सकता, सपोर्ट प्रोवाइड करती है पूरा सेल को, ठीक है, सेल की शेप को मेंटेन करती है। थर्ड क्या होता है, ये हाईली परमिएबल होती है, वाटर हो या फिर और कोई भी सब्सटेंस हो उसको इन या आउट, इनकी जो एंट्री या एग्जिट होती है उसको परमिट करती है, ठीक है। उसके बाद आता है एक टर्म सुनियो आपने, प्लास्मोडेस्मेटा। प्लास्मोडेस्मेटा क्या होता है, जैसे ये दो प्लांट सेल, दो प्लांट सेल्स की बात कर रहे हैं हम, ये बाहर सेल वॉल है, अंदर ये वाली प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ठीक है। इन दोनों के बीच में ये दो डिफरेंट सेल्स हैं। ये कैसे सेल्स थी, दो डिफरेंट सेल्स थी, ऐसे करके दो डिफरेंट सेल्स थी, ठीक है। इनके बीच में क्या हुआ, ये जो सेल वॉल थी इनका फ्यूजन हो गया, जो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन थी इनका भी फ्यूजन हो गया, तो इससे क्या हो गया, प्लास्मोडेस्मेटा बन गया। इस ये जो बैरियर है इसको क्या बोलते हैं हम, प्लास्मोडेस्मेटा। इस प्लास्मोडेस्मेटा का फंक्शन क्या होता है, ये सिर्फ प्लांट सेल्स में होता है, एनिमल सेल में कोई प्लास्मोडेस्मेटा नहीं होता। कुछ जंक्शंस होते हैं उनमें जो कि आप हायर क्लासेस में स्टडी करेंगे। तो ये प्लांट सेल में होता है प्लास्मोडेस्मेटा। इसमें क्या होता है कि इस सेल का जो भी मटेरियल है वो इसमें चला जाता है, इस सेल का जो भी मटेरियल है वो इसमें चला जाता है। मटेरियल एक्सचेंज का काम करता है बिटवीन टू सेल्स।
ठीक है, तो सेल वॉल है वो प्लाज्मोडेस्मेटा को फॉर्म करने में हेल्प करती है। फिफ्थ, कोई भी दो प्लांट सेल्स, दो, अ, जो सेल वॉल्स होते हैं वो मिडल लेमिला, जैसे ये एक प्लांट सेल है, ये दूसरी प्लांट सेल है, ठीक है, ये बाहर सेल वॉल है, तो ये जो वॉल होती है ये किसके द्वारा, दो जो सेल्स होती है, एक ये सेल है एक ये सेल है, दोनों के बीच में मिडल लैमेला प्रेजेंट होती है, मतलब दो सेल्स को एक साथ ग्लू करती है ये। ठीक है, ये सेल वॉल थी और ये सेल वॉल थी, तो इन दोनों को जोड़ दिया किसके थ्रू, मिडल लैमेला के थ्रू। डिटेल में हायर क्लासेस में स्टडी करेंगे, फिलहाल के लिए आप टर्म यूज याद रखिएगा, प्लाज्मोडेस्मेटा क्या होता है और मिडल लैमेला क्या होता है। ठीक है, ये सेल वॉल के फंक्शंस होते हैं। सेल वॉल इसी के द्वारा ज्वाइन होती है मिडल लैमेला के द्वारा, और किसमें हेल्प करती हैं, प्लाज्मोडेस्मेटा को फॉर्म करने में हेल्प करती हैं। अब क्या था, ऑस्मोसिस याद है आपको? नहीं याद है तो रिमाइंड कर लीजिए, ऑस्मोसिस में हमने कुछ पढ़ा था, क्या पढ़ा था जरा सोचिए, जो कि प्लांट से रिलेटेड था। एक टर्म थी plasmolysis, याद आया कुछ? हमने क्या कहा था कि कोई भी सेल है, उस सेल को अगर हम ऐसे सॉल्यूशन में रख दे जहाँ पे इसका वाटर लॉस हो, तो वाटर लॉस कैसे सॉल्यूशन में होगा, जहाँ पे कम टोनिसिटी होगी या ज़्यादा टोनिसिटी होगी। मतलब हमने क्या किया, ये कोई प्लांट सेल है, ठीक है, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो गई, ये सेल वॉल हो गई। अब हमने क्या किया, इस सेल को किसी ऐसे सॉल्यूशन में रखा कि इसकी जो सेल मेम्ब्रेन थी, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन थी, वो श्रिंक होके एक कॉर्नर में आ जाती है। मतलब इस सेल से हुआ क्या है, वाटर लॉस हुआ है, वाटर गेन किया है इस सेल ने, किया क्या है, तो इस सेल ने क्या किया है, बाहर की साइड वाटर को लॉस कर दिया। और ये वाटर को लॉस कब करेगी ये सेल, जब बाहर वाटर कम होगा तभी तो लॉस करेगी ना, ऐसे ही तो होता है। ये तो है नहीं कि बाहर की साइड वाटर ज़्यादा होगा तब भी ये लॉस कर देगी। बाहर की साइड जब वाटर कम होगा तो ये वाटर का लॉस करेगी। बाहर की साइड अगर वाटर कम है ठीक है, तो सॉल्यूशन कौन सा हुआ? ये हाइपोटोनिक हुआ, हाइपरटोनिक हुआ। तो ये सॉल्यूशन कौन सा हुआ? हाइपरटोनिक सॉल्यूशन। ठीक है, कि इसमें जैसे ही हमने सेल को रखा तो सेल ने अपना जो वाटर था वो लूज कर दिया। लूज करके जो इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो एक साइड कॉर्नर में श्रिंक हो जाती है और इस सेल को क्या बोलते हैं हम? प्लाज्मोलाइज्ड सेल। अब एक एक्सपेरिमेंट करके देखिए आप इसको, प्लाज्मोलाइज्ड सेल को ऑब्जर्व करने के लिए ऑस्मोसिस का जो प्रोसेस होता है उसके लिए एक एक्सपेरिमेंटल वर्क है। आप एक काम कीजिए, कोई प्लांट है, ठीक है, कोई प्लांट है, उसकी एक लीफ ले ली, उस लीफ को आपने कौन से सॉल्यूशन में रखा? हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में। तो थोड़ी देर के बाद आप क्या ऑब्जर्व करेंगे कि ये जो सेल है ये क्या हो जाती है? श्रिंक हो जाती है, इसका plasmolysis हो जाता है। और एक क्या करेंगे आप, एक प्लांट है उसी की लीफ ली और उसको बॉईल कर दिया। बॉइलिंग क्या करती है, किसी भी सेल को डैमेज कर सकती है। जैसे पानी पीते हैं, गर्म करके पीते हैं ना पानी को, बहुत सारे लोग पीते हैं। क्यों गर्म करते हैं वो? गर्म करके ठंडा करके फिर पीते हैं। गर्म क्यों करते हैं पानी को? ताकि जो पानी के अंदर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनकी डेथ हो जाए और वो हार्म ना करे, ठीक है, इसलिए पानी गर्म करते हैं। तो हमने क्या किया, लीफ को बॉईल किया। बॉईल करने से जो लीफ की जो सेल्स थी उनकी क्या हो गई, डेथ हो गई। अब इन सेल्स को डेथ होने के बाद हमने कहाँ रखा, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में, या फिर मान लो हमने हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में रख दिया। तो अगर कोई लिविंग सेल होती तो उसमें क्या प्रोसेस होना चाहिए था? उसमें अगर हम हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में रखते तो plasmolysis होना चाहिए था, और अगर हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में रखते तो क्या होनी चाहिए थी, स्वेल हो जानी थी, चाहिए थी सेल। लेकिन इस सेल के अंदर ऐसा कोई भी प्रोसेस नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि ये सेल डेड है। तो हम क्या कह सकते हैं कि जो डेड सेल्स होती हैं उनके अंदर कोई भी ऑस्मोसिस का प्रोसेस नहीं होता, ठीक है। सिर्फ जो लिविंग सेल्स होती है उन्हीं के अंदर ऑस्मोसिस का प्रोसेस होता है, डेड सेल्स के अंदर कोई भी ऑस्मोसिस का प्रोसेस नहीं होता।
तो सेल वॉल के ये जो प्रोसेसेस हैं ये आपको समझ आए कि कैसे क्या होता है, सेल वॉल के फंक्शंस क्या होते हैं, डेड सेल में ऑस्मोसिस क्यों नहीं होता है, और जो plasmolysis है वो कैसे होता है सेल के अंदर। तो आप इसको रिवाइज करना। आगे हमारे दो पोर्शंस और बचते हैं, न्यूक्लियस एंड साइटोप्लाज्म, ठीक है, वो हम नेक्स्ट लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे। Thank you so much, be safe and be happy.